अगर हमारे कंप्यूटर में ज़्यादा internet data खर्च हो रहा है तो इसके लिए हम कुछ सेटिंग करेंगे जिससे कि हमारा internet data कम खर्च हो। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे फर्स्ट सेटिंग करेंगे। वो सेटिंग है यहाँ पे वाईफाई मीटर्ड कनेक्शन, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये कनेक्टेड है तो यहाँ पे प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे। प्रॉपर्टी पे क्लिक करने के बाद मीटर्ड कनेक्शन, यहाँ पे मीटर्ड कनेक्शन आ जाएगा। यहाँ पे नीचे दिया गया है सेट एज मीटर्ड कनेक्शन। यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये यहाँ पे ऑफ है तो इसको हम यहाँ पे ऑन करेंगे। ये यहाँ पे ऑन किया। जब हम यहाँ पे सेट एज मीटर्ड कनेक्शन इसको ऑन कर देते हैं तो हमारा internet data जो है वो कम खर्च होता है। इसके बाद हम यहाँ पे इसको बंद करेंगे। ये यहाँ पे फर्स्ट सेटिंग होगी जिससे कि हमारे internet data कम खर्च होगा। इसके बाद हम यहाँ पे सेकंड सेटिंग करेंगे। हमारे पीसी के बैकग्राउंड में बहुत से एप्लीकेशन रन होते रहते हैं, लेकिन कुछ एप्लीकेशन जो है हमें नहीं चाहिए होते हैं तो वो भी हमारे पीसी में रन होते रहते हैं। तो इससे जो है हमारा internet data बहुत ज़्यादा खर्च होता है, तो इसको हम यहाँ पे ऑफ़ करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे स्टार्ट पे जाएंगे। स्टार्ट पे जाने के बाद सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे प्राइवेसी यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद बैकग्राउंड ऐप्स यहाँ पे जाएंगे। तो ये देखो बैकग्राउंड ऐप्स यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। बैकग्राउंड ऐप पे क्लिक करने के बाद ये जितने भी हमारे कंप्यूटर में एप्लीकेशन है ये सभी यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। ये देखो जितने भी एप्लीकेशन है ये सभी यहाँ पे आ गई। अगर हम इन सभी को, ये सभी यहाँ पे ऑन है, सभी को ऑफ़ करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे ऑफ पे क्लिक करेंगे। ये देखो ऑफ पे क्लिक किया तो ये यहाँ पे सभी ऐप यहाँ पे ऑफ हो गए। ऑन करना चाहते हैं हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सभी यहाँ पे ऑन हो गए। अगर हम ये मैनुअली काम करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे, जैसे हमें ये नहीं चाहिए इसको यहाँ पे ऑफ़ कर दिया। इसके बाद हमें ये नहीं चाहिए इसको यहाँ पे ऑफ़ कर दिया। इसके बाद ये नहीं चाहिए इसको यहाँ पे ऑफ़ कर दिया। तो जो जो हम ये चाहते हैं कि हमारे कंप्यूटर के बैकग्राउंड में ये रन ना हो तो इसको हम यहाँ पे ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करने से क्या होगा, हमारा internet data जो है वो कम खर्च होगा। इसके बाद हम यहाँ पे इसको ऑफ़ कर देंगे। ये देखो ऑफ़ कर दिया। इसके बाद हम यहाँ पे तीसरी सेटिंग करेंगे। हम कीबोर्ड से कंट्रोल एल्ट डेल की प्रेस करेंगे। इसके बाद टास्क मैनेजर पे क्लिक करेंगे। टास्क मैनेजर पे क्लिक करने के बाद टास्क मैनेजर विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद हम यहाँ पे स्टार्टअप टैब पे क्लिक करेंगे। स्टार्टअप टैब पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव ये यहाँ पे इनेबल्ड है तो इसको हम यहाँ पे डिसेबल्ड करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे माउस का और यहाँ पे डिसेबल यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे डिसेबल हो जाएगा। जब ये डिसेबल हो जाएगा तो इससे हमारे internet data कम खर्च होगा। तो ये सेटिंग हम करेंगे। इसके बाद इसको यहाँ पे बंद कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे अगली सेटिंग करेंगे। तो अगली सेटिंग करने के लिए दिस पीसी पे यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैनेज पे जाएंगे। मैनेज पे जाने के बाद ये कंप्यूटर मैनेजमेंट विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद ये सर्विस एंड एप्लीकेशन यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सर्विस यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद विंडो अपडेट पे जाएंगे। तो यहाँ पे डब्ल्यू को क्लिक करते हैं, ये ये देखो यहाँ पे विंडो अपडेट यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैंने डिसेबल्ड किया हुआ है तो यही हम यहाँ पे रखेंगे। कभी-कभी यहाँ पे ये ऑप्शन होते हैं जैसे ऑटोमेटिक, मैनुअल, डिसेबल्ड, तो हम यहाँ पे डिसेबल्ड पे क्लिक करेंगे और इसको अप्लाई ओके पे क्लिक करेंगे। जब हम यहाँ पे विंडो अपडेट को डिसेबल्ड कर देते हैं तो इससे हमारा internet data कम खर्च होता है। इसके बाद हम यहाँ पे इसको बंद करेंगे। इसके बाद हम अगली सेटिंग को करेंगे। तो अगली सेटिंग को करने के लिए यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, सेटिंग पे जाएंगे। यहाँ पे सेटिंग पे जाने के बाद ऐप्स पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऑफलाइन मैप्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। ऑफलाइन मैप पे क्लिक करने के बाद ऑफलाइन मैप यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे मैप अपडेट्स यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे दिया गया ऑटोमेटिकली अपडेट मैप्स, तो यहाँ पे ये ऑन है तो इसको हम यहाँ पे ऑफ कर देंगे। ये ऑफ कर दिया। ऑफ करने से हमारा यहाँ पे internet data कम खर्च होगा। तो इसके बाद ये सेटिंग कर दी, इसको यहाँ पे बंद करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे लास्ट सेटिंग करेंगे। इसके लिए हम यहाँ पे ऐप स्टोर पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे थ्री डॉट आ जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे। ये सेटिंग पे क्लिक किया तो सेटिंग पे क्लिक करने के बाद ये देखो ऐप अपडेट्स यहाँ पे ये ऑन है, इसको हम यहाँ पे ऑफ कर देंगे। इसके बाद लाइव टाइल यहाँ पे दिए गया है तो इसको भी हम यहाँ पे ऑफ कर देंगे। ये जितने भी यहाँ पे ऑन है इनको ऑफ कर देंगे। ये देखो इसको भी ऑफ किया, इसको भी ऑफ किया। तो इनको ऑफ रखने से हमारा internet data जो है वो कम खर्च होता है। ये जितनी भी सेटिंग हमने अपने कंप्यूटर में की, अगर हम कंप्यूटर में कर देते हैं तो इससे हमारा internet data जो है वो बहुत ही कम खर्च होता है। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि internet data को सेव कैसे किया जाता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।